आज मैं बना रहे हूं इंस्टन डोगला और विदाउट ओवन है और विदाउट इनो है तो यहां पर मैंने देड़कप बेसन ले लिया हुआ है और इसमें जो जो चीज़े जाएगी तो यहां पर मैंने तो यहां यहां पर टोटीबल स्पून में ने शुगर लिया हुआ है और इसमें आप चाहिए और समय में तड़के में यूज करूंगी और यहां पर मैंने राई लीवी है मस्टर्ड सीड और यह 12 करी लीव्ज है और सेम ग्रीन चिली भी है यहां पर मैंने बीच में से कट कर लिया इसको तो यह चार से पाच होएगी और अगेन मैंने वन टी स्पून लेमन जूस लेया हुआ है तो चले से बनाना स्टार्ट करते हैं यह जो बेसन है बेसन के अंदर मैं हल्दी पाउडर दालूँगी हाफ टी स्पून नमक सॉल्ट अपॉडिंटिव टीज दाली है रवा दालेंगे इसके अंदर और मैं इसका एक स्मूथ से बैटर बना लूँगी और मैं इसके अंदर वन टीबिल स्पून शूगर एड करूँगी देखिए वन टीबिल स्पून शूगर मैंने डाला हुआ है इसके अंदर और इससे में अच्छे से मिक्स कर लेटी एक स्मूथ से बैटर बना ले रहा है हमें यह देखिए पानी में से मुझे वन थरड़ी ही लगा है तो यहां पर देखिए मैंने बैटर अच्छे से बना यह देखिए और मैंको पूरा एक ग्लास लगा हुआ था पानी और यह देखिए बैटर इस तरीकी से बना चाहिए अभी इसके अंदर मैंने क्या नहीं डाला है लेमन जूस में यह है दाला और यह वह बेकिंग पाउडर बेकिंग सोड़ा तो अभी मैंसे क्या करूंगी इ हम तो यहां पर देक्खिए अभी सात मिनिट हो गए तो उसके बाद में इसके अंदर विक्या डालूंगी बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोड़ा और त сюда और इसके बाद मैं मैं लेमन जूस दालूंगी सकंद सधाओं और अपने क्या हुंण इसे अँच्छे से ब्लीध क बस इस तरीकी से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है यह देखिए आटोमाटिक जो बैटर है फ्लफी हो जाएगा अपना यह आपको तुरी मैसूस होगा जब आप ब्रिट करोंगे तो आटोमाटिक लिए आपको फ्लफी लगने लगेगा तो बस वो टाइम पर आपने क्या कर अब मैंने यहां पर एक टीन लिए हुआ है बेसिकली मैं इसमें केक बेक करती हुआ है तो अब मैं क्या करऊगी मैंने इसको ओई से ग्रीस किया हुआ है तो अब मैं इसके अंदर यह बैटर दाल दोगी इस तरीके से और मैं कूकर मैंने रखा हुआ है गरम करने के लिए उ सदिषन की दें दाला वा था है और उसके चोंख के टो पाट्मीस को शञतला अगछ श्क पाणि आधा करना से सब्सक्क्राइब और फाणीने में इकलास और यह जो डोगले का जो बैटर है वो मैं इसके अंदर रख्टूंगी और मैं भी जो कुकर है उसका लीड बन कर दूंगी तो इसको मैंने पांच मेंट पहले गरम करने के लिए रखा था और आप मैं इसको बन कर दूंगी और 20 मिनिट के बाद मैं ओपन करके देखेंगे तो मैंने इसका विजल निकाल दिया तो यहां पर देखिए अभी 25 मिनिट हो गए तो 25 मिनिट के बाद मैं मैं कुकर का लिड़ खोल दूंगी और यहां पर देखिए हाँ अभी मैं एक नाइफ लेकर चेक करूंगी या तो फिर आप तूतिक से भी चेक कर सकते हों बस इस तरीके से अंदर डालेंगे अंदर यह अगर क्लीन आती है डैट मिन्स की अच्छे स्कूप हो गया है तो अभी मैं क्या करूंगी इसे निकाल देते और तड़का बनात रहे हैं तो यहाँ पर दीखिम मैंने एक पैन दे लिया है पैन के अंदर मैं अभी 2 टी स्पोन ओई डालूंगी तो Twenty को काफी है और यह जो मैंने बनाया था नू तडोगला इसको ली के मज़र कर दिया तीक कितना स्चार्णी बनाוע है इतना सॉप्ट है और यह मैंने काफी मरतबा पहले भी बनाया है बहुत अच्छा बनाया है बड मैंने इससे पहले जो इनों से बनाते इनों से भी मैंने बनाने के लिए ट्राइ किया था बड़ अनपोचनेटली वो मुझसे नहीं बनता था वो कही न कहीं मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाती थी वो बीच में से कच्छा हो जाता था तो यह जस्ट फो बेगिनर है कि हर को इसको बना सकता है यह डोगी को सॉरी इस मैथट से अगर बनावे तो कोई भी बना सकता है इसको तो चलिए अब मैं क्या करूंगी यह ओल अगा हमारा गरम हो जाए न फिर में सारे तड़के की चीज इसमें डाल देखें कि तुछ चेक करते हैं मस्टरड चीर तो चलिए मस्टरड सीफ लाजाते है और यह थोड़ा सा स्प्लड़न होने स्टाट हो जाए तो तैंधिंधिर मैं इसके अंदर करी लीप्स दालूगी यह दिखें है मुदा स्टाट हो गये है हुआ कि तो यह दिखेए स्प्लडर हो गया यह कोवित करीज दोगी अग्या अग्या ब्रिण के लिए घ्रच करूंगी और दो फड़के इस सरीके से तभेट यह हो गया तो अग्या करूंगी कराफ भ्यास में टारीज़ आप तो यह देखिए हाफ ग्लास से हाफ ग्लास मैंने पानी लिया था इतना पानी बच गया है दो टीम स्कूल बच गया है पानी तो अब मैं ग्याद होंगी इसमें लेमन है और शुगर है वह मैं इसमें डाल दूगी तरीके से और इससे अच्छे से हम कि बॉइल आने देंगे यह दिखिए मैंने इस तरीके से इसको कट कर लिया है इसे बॉइल आने देते हैं अच्छे से तो यह दिखिए इसमें बॉइल आना स्टार्ट हो गया है तो मैं गैस का फ्रीप बन कर दूगी और यह जो तड़का है यह मैं इसके ओपर इस तरीके से प्रेट कर दूगी और कर दूगी अच्छे लिए हमारा बन के रेडी है जा दूगी और यह मैंगे प्रेट कर दो अच्छे L और कर दो मैं इस बॉगी और कर दूगी आना स्टार्ट